हिमाचल में कुदरत का कहर, कहीं बिल्डिंग गिरी, कहीं बादल फटा, भीषण तबाही से मचा कोहराम। अब तक नौ लोगों की मौत, सैकड़ों लापता। भयावह हाल देख खड़े हो जाएंगे रोंगटे। हिमाचल में कुदरत कहर बरपा रही है। कुल्लू और शिमला जिले के करीब बादल फटे हैं। इसमें करीब चौवालीस लोग लापता बताए जा रहे हैं और नौ लोगों की अब तक मौत हो चुकी है। बताया जा रहा है कि हिमाचल के तीन जिलों में बादल फटने की घटनाएं सामने आई हैं। उत्तराखंड के टिहरी गढ़वाल और केरल के वायनाड में भी बादल फटने की घटना हुई, यानी कि मैदान से पहाड़ों तक बारिश का कहर जारी है। Himachal pradesh के दो जिलों में बादल फटने से भारी तबाही की भी खबर है। बादल फटने की घटना कुल्लू और मंडी जिले में हुई है। कुल्लू के रामपुर क्षेत्र के समेत एक पावर प्लांट प्रोजेक्ट के कई लोग वहां बादल फटने के बाद से लापता हैं। बीस से ज्यादा मकान जमींदोज हो गए हैं और कई गाड़ियां बह गई हैं। इलाके का स्कूल भी बाढ़ में बह गया है। वहीं मंडी जिले में बादल फटने के बाद एक शव बरामद हो चुका है, जबकि कई लोग लापता हैं। मंडी जिला प्रशासन ने रेस्क्यू के लिए एयरफोर्स को अलर्ट किया है। मौके पर मौजूद स्थानीय प्रशासन राहत कार्यों में जुटे हुए हैं। एयरफोर्स के साथ एन डी आर एफ से भी मदद की मांग की गई है। बाकी अन्य स्थानों पर फंसे हुए लोगों तक पहुंचना बेहद मुश्किल हो गया है और लगभग पहुंच पाना संभव ही नहीं हो पा रहा। इसलिए अब एयरफोर्स और एन डी आर एफ की मदद से लोगों को निकाला जा रहा है। Himachal pradesh के शिमला और कुल्लू जिले के रामपुर से सटे पंद्रह बीस इलाकों में बादल फटने से भारी तबाही हुई है। जानकारी के मुताबिक श्रीखंड की पहाड़ियों पर नैन सरोवर के आसपास बादल फटने से करपन, समेज और कानवी खड्डों में भयंकर बाढ़ आई है। शिमला जिले के कानवी और कुल्लू जिले के बागेपुल बाजार में नाले में उफान से तबाही हुई है। उत्तराखंड में लगातार बारिश हो रही है। मूसलाधार बारिश ने जमकर तबाही मचाई है। टिहरी में पहले भारी बारिश हुई और उसके बाद बादल फट गया, जिससे तीन लोगों की मौत हो गई। केदारनाथ मार्ग पर भी बादल फटा और नेशनल हाईवे का एक हिस्सा सैलाब की भेंट चढ़ गया। इससे केदारनाथ पैदल मार्ग को भी भारी नुकसान हुआ है। रामबाड़ा से लिंचोली के बीच जगह जगह पैदल मार्ग क्षतिग्रस्त हुआ है। रामबाड़ा में मंदाकिनी नदी पर स्थित दो पुल बह गए हैं। ये पुल पुराने मार्ग पर स्थित थे। इस मार्ग को यात्री और घोड़े संचालक शॉर्टकट रास्ते के रूप में उपयोग करते थे। कल रात की बारिश में मंदाकिनी नदी के तेज बहाव में ये पुल बह गया है। इसके अलावा हरिद्वार, नैनीताल और बागेश्वर से भी जल प्रलय की तस्वीरें लगातार सामने आ रही हैं।